जी कृष्णिया जी के पतने थी अभी कभी आप सुनके बात हुई ये नहीं हुई 15 साल से हम लोग लगातार आंदोलन और इस सब में खप गए लगातार इधर ही अटके रह गए जकड़े रह गए है ना समवाद बनाई जाएगे और हमारी सहन भूती है हमके साथ हमने जो सहा है इतने 15 साल में हम समझ सकते हैं कि उनके परिवार के साथ क्या हुआ होगा तो परिवार एक हमारा परिवार एक उनका परिवार इस पूरे मामले में जो है दो परिवार को जो है छती पहुंची है और जिन्होंने हादसा किया जिन्होंने गलत किया वैसे लोग छूट शूट शुक्त एक चौपीदार और प्राधान मंत्री को एक जगा ही एक ही नजल के सब्सक्राइब क्या बूलना चाहते हैं हम लोग चाहते हैं कि बातचीत बनाई जाए पंद्रह साल से हम लोग लगातार आंदोलन और सब में खब गए लगातार इधरी अटके रहे जकड़े रहे हैं समवाद बनाई जाएगी और हमारी सेहन भूती है हमके साथ हमने जो सहा है इतने पंद्रह साल में हम समझ सकते हैं कि उनके परिवार के साथ क्या हुआ होगा कैसे उन लोगों ने टॉलेरेट किया होगा है ना और हम यह जरूर कहना चाहेंगे कि दो परिवार एक हमारा परि परिवार इस पूरे मामले में जो है दो परिवार को जो है च्छती पहुंची है और जिन्होंने हादसा किया जिन्होंने गलत किया वैसे लोग छूट चूट चूट जी मायवत्ती भी एक सवाल उठा रही है कि अटवंदन सरकार जो है वो दलित विरोधी है खास करके आप का जूपर करन आपके पिता जी का क्या कहना चाहती है इतने बड़ी लिडर है कि मतलब आएस जो है वो अगर गलित हूँ तो ऐसा कुछ नहीं आया रहा है कि कुल भी है कि ऐसा भी अगर अगर होता है तो सबको एक नजरिया से ही देखा जाएगा मतलब एक चौकिदार और प्राधान मंतली को एक जगा है एक ही नजरिया कानून के सवार है तो यह दलित बोल देना या पर कुछ बोल देना हम दलित के लिए लड़े हैं हम अपने छेतर से जहां से जीट के आता हम आपकर दलितों ने हमको बोट दिया है यह सब बात बोल देना बदा आसान होता है क क्या बोलना चाहते हैं महीं इंग्लेंड में रहे करके इंडिया की बात नहीं की जा सकती ठीक वैसे ही यूपी में रहे करके विखानी बात नहीं की जा सकती है